अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी यहाँ बहुत मज़े में हैं। और जनाब आज मैं एक बना रही हूँ ज़बरदस्त सा शरबत और जनाब इस शरबत का नाम है Mohabat Ka Sharbat। ये बहुत आसान सा शरबत है पर बहुत रिफ़्रेशिंग है और समर सीज़न में तो बहुत ही अच्छा लगता है ये। सबसे पहले आपने इसके लिए लेना है एक Watermelon. Watermelon को आपने स्मॉल चंक्स में कर लेना और कोशिश करना है जितना आप डी सीड कर सकें इसे, क्योंकि शरबत के बीच में अगर सीड्स मुंह में आए तो वो अच्छा नहीं लगता, तो कोशिश कीजिए जितना आप निकाल सकें सीड तो निकाल दें। फिर आपने लेना है 2 टेबल स्पून Tukh malanga, जिसे आप बेजल सीड भी कहते हैं। इसको आपने पानी में 10 से 15 मिनट के लिए भिगो के रख देना है और ये साइज़ में डबल हो जाने हैं। अच्छा, Tukh malanga की तासीर भी बहुत ठंडी होती है समर सीज़न में, ये भी बहुत अच्छा लगता है जितनी भी आप ड्रिंक्स में डालते हैं। ओवरऑल Mohabat Ka Sharbat एक रिफ्रेशिंग ड्रिंक तो है ही है, लेकिन इसकी तासीर भी बहुत ठंडी, क्योंकि इसमें जो कुछ भी इंक्लूडेड है वो सब कुछ ठंडी तासीर वाली चीज़ें हैं। उसके बाद आपने लेना है दूध। दूध आपने लेना है रूम टेम्परेचर के ऊपर, कोशिश कीजिएगा ज़्यादा कोल्ड ना हो इस वक्त। फिर आपने इसके अंदर इंक्लूड करना है 2 table spoon of condensed milk. ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके अंदर ब्राउन शुगर भी ऐड कर सकते हैं, वाइट शुगर भी ऐड कर सकते हैं, it's totally up to you. But condensed milk से किसी भी चीज़ का टेस्ट ना रिच हो जाता है, वो ज़्यादा बटरी फील होती है। Then आपने इसके अंदर इंक्लूड करना है 3 table spoon of Rooh Afza. आप चाहें तो Rooh afza ले लें, चाहे तो जामे शीरीं ले लें, जो भी आपके पास उस वक्त अवेलेबल हो। आप चाहें तो इसके अंदर रेड फूड कलर भी इंक्लूड कर सकते हैं, it's totally up to you. पर Rooh afza से इसका ज़रा टेस्ट और इन्हेंस होके आता है। उसके बाद मैंने इसके अंदर चंद drops Kewara water के इंक्लूड किए, आप चाहें तो रोज़ वाटर भी इंक्लूड कर सकते हैं। और आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब आपने इसके अंदर बेजल सीड इंक्लूड करना है और ये साइज़ में अभी डबल हो चुके हैं। बेजल सीड डालने के बाद आपने एक दफ़ा अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो अगर गुठली बनी कोई बेजल सीड के अंदर तो वो खुल जाए। साथ ही आपने इसके अंदर ऐड करना है Watermelon. Watermelon 2 से 3 पोर्शन में आपने इंक्लूड करना है और थोड़ा थोड़ा डाल के इसे मिक्स करना है अच्छे से। इस ड्रिंक में Watermelon के चंक आपके मुंह में आते हैं ना पीते हुए तो बहुत ही मज़े के लगते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे कुछ नट्स। वैसे तो ऑप्शनल है, आप कोई भी नट्स डाल सकते हैं, लेकिन जो उसमें सबसे अच्छे लगते हैं वो लगते हैं बादाम और पिस्ते। और बादाम आपने मेक श्योर करना है कि बादाम का छिलका उतार के डालें और बारीक बारीक काट के डालें दोनों नट्स। और जनाब इसे चिल करके अपने मेहमानों को सर्व करें, अपने घर वालों को सर्व करें, सबको बहुत पसंद आएगी इंशाअल्लाह ताला। और अगर आप ट्राई करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना बहुत ख्याल रखेंगे, मुझे दुआ में याद रखेंगे। अल्लाह हाफिज़।